Hello friends, चलिए अभी आगे चलते हैं। ये कल के ब्लॉग का दूसरा पार्ट है। अभी हम एक पहाड़ के ऊपर जा रहे हैं। देखिए टिटलागढ़ रोड में ही है, matkhaidangar बोलते हैं इसे। पहाड़ के ऊपर baishonodevi का मंदिर है और ये ऊपर जा चुके थे, मैं फ़ोटो क्लिक कर रही थी। और युग भी हमारे साथ जा रहा है ऊपर। ऊपर जाके ये थोड़ा सा व्यू मतलब वीडियो शूट किए हैं और इनका पिक्चर सब देखिए। एक्चुअली हम यहाँ पे वीडियो शूट किए थे, लेकिन पता नहीं कैसे वो डिलीट हो गया। पता नहीं डिलीट हुआ है क्या हुआ है कुछ नहीं पता चल रहा है। शायद मेमोरी फुल हो गया था इसीलिए वीडियो हो ही नहीं पाया। तो कोई बात नहीं, पर हम आ, कुछ पिक्स उठाए हैं उसी को ही मैं दिखा रही हूँ आपको। देखिए बहुत ही सुंदर जगह है, पहाड़ के ऊपर सीढ़ी है, मैं सीढ़ी भी दिखाऊंगी आपको। और वहीं से ऐसा नज़ारा देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। नेक्स्ट टाइम आऊँगी ना तो इसका वीडियो प्रॉपरली बनाऊँगी मैं, अभी टाइम नहीं है इसीलिए इतना ही मैं कुछ पिक्स दे दे रही हूँ। देखिए बहुत ही सुंदर जगह है, ऊपर जाके वहाँ पे घूमना बहुत ही अच्छा लगता है। ये अभी नीचे आ रहे हैं, देखिए सीढ़ी बीच बीच में सीढ़ी नहीं है, बीच बीच में है, पर जो भी है मतलब अच्छा है, ऊपर जा सकता है कोई धीरे धीरे करके। और देखिए दीदी और लीजा नीचे बैठे हैं, युग को भी आधे से लाके नीचे रख दिए थे। फिर मैं आई, बाकी छोटू और ये बाद में आए। युग बैठ के यहाँ पे क्या कर रहा है ये उसे बात करते हैं। देखिए देख लिया मुझे।
हाय बोलो युग, क्या खा रहे हो? युग क्या खा रहा है?
बैठ के चिप्स खा रहा था और ये पीछे से बुलाए जो इनको देख रहा था ये। और उसके बाद ये लोग जब नीचे आ गए फिर हम वहाँ से चले। पूरा पहाड़ के ऊपर ही है और नीचे तरफ भी एक मंदिर है, मैं दिखाऊंगी आपको आगे। ये है वो पहाड़ जो कि बहुत ही सुंदर है, matkhaidangar बोलते हैं इसे। ऊपर वैष्णो देवी का माता का मंदिर है। सब वीडियोस डिलीट हो गया, तो जितना है मैं उतना ही आपको दिखा रही हूँ। जो कोई भी balangir आते हैं ना यहाँ पे ज़रूर आना घूमने, मतलब जिससे थोड़ा सा ट्रैकिंग टाइप का अच्छा लगता है, नेचर अच्छा लगता है, पहाड़ अच्छा लगता है, और उन लोगों को ये वाला जगह बहुत ही अच्छा लगेगा। दीदी तो ऊपर चढ़ नहीं पाई, या लीजा भी नहीं गई, वो लोग नीचे बैठे थे। उसके बाद हम आए और ये बैक करके जा रहे हैं। देखिए वो ऊपर पहाड़ दिख रहा है, वहाँ से ऐसे नीचे आओगे तो नीचे रोड है और रोड में ऑपोजिट साइड में ये एक मंदिर है। नीचे एक मंदिर जो है ये बनदुर्गा मंदिर, देवी माता का मंदिर है। अंदर अलग अलग भगवान जी का भी है। आ, ये रास्ते से जो कोई जाते हैं ना, यहाँ पे रुक के पूजा अर्चना करते हैं। हम लोग जब छोटे थे यही रास्ते से हमारे गांव को जाते थे, तो पापा हमेशा यहीं पे रुक के हम नमस्ते करके आगे जाते थे। तो ये वाला अभी अच्छे से बन गया है, पहले छोटा मंदिर था। बोलते हैं पहाड़ पहले टाइगर निकलता था यहाँ पे, पापा भी बोले थे पहले। उसके बाद हम ये एक होटल आ गए लंच करने के लिए। भाई और मेरा बेटा दोनों पहले आ गए थे, बाकी सब हम बाद में आए हैं। मैं लास्ट में दिखाऊंगी होटल का नाम क्या है, आप देखते रहिए। बहुत ही अच्छा होटल है। देखिए ये एंट्रेंस है, साइड में अच्छा खासा चेयर्स, मतलब वेटिंग हॉल टाइप का है बाहर बैठने के लिए। वहाँ का स्टाइल अच्छा लगा, वहाँ का फर्नीचर अच्छा लगा, सर्विस भी बहुत ही अच्छा था। ये देखिए हम सब बैठ गए हैं ये खाना खाने के लिए। और ये जब मैं अंदर जा रही थी तब का एक शूट है, तो अंदर का मैं दिखाती हूँ। आप अंदर जाओगे ना तो इसका लुक्स ऐसे है देखिए। और वो लास्ट वाले टेबल में हम बैठे थे और मैं शूट की थी इसका भी, पर इसका भी नहीं हुआ। यहाँ का एक्चुअली हमारे फ़ोन का ना मेमोरी फुल हो गया था, बहुत सारे शूट्स रह गए थे, हम डिलीट नहीं कर पाए थे। तो आज मॉर्निंग में वो डिलीट किए हैं। देखिए हम क्या क्या खाए, आ, मतलब खाना क्या लंच में लिए हैं वहाँ पे। मैं कुछ पिक्स ली हूँ और ये वाला भी बहुत ही अच्छा लगा, चिकन का एक डिश है। उसके बाद ये सूप भी लिए थे, चिकन सूप, बाकी सब जो जो लिए हैं आप देखिए। होटल का सर्विस अच्छा था, टेस्ट अच्छा था। आप लोग जब आओगे ना balangir, या फिर जो कोई balangir में है वो कोई भी, मतलब वो सब भी ज़रूर एक बार जाइए, ट्राई कीजिए जो लोग नहीं गए हैं। और जाना चाहिए एक एक बार, हर होटल का सर्विस देखना चाहिए, किस हिसाब से देते हैं, किस हिसाब का टेस्ट है। उसके बाद देखिए ये बात कर रहे थे मैनेजर से। उसके बाद हम बाहर आके थोड़ा सा बैठे थे। यहाँ का चेयर से मुझे बहुत अच्छा लगा, चेयर्स मतलब मस्त लग रहा था। देखिए नया हुआ है ये होटल, ये तो पहले लास्ट ईयर जब हम आए थे ये वाला नहीं था। वैसे तो सारा होटल में खाए हैं पर ये वाला नया था हमारे लिए। तो हम जो जो पिक्स ली हूँ ना मैं वही सबको दे दे रही हूँ, क्योंकि वीडियो डिलीट हो गया। फिर से बता रही हूँ आप सबको। देखिए सबको बहुत ही एंजॉय किए, बहुत ही अच्छा लगा वहाँ पे। उसके बाद देखिए यह है होटल the park land. यह होटल का नाम रुगड़ीपड़ा balangir में है। ये नया होटल है, बहुत ही अच्छा होटल है। स्पेशली उसका सर्विस और खाने का टेस्ट बहुत ही अच्छा है।
देखिए, इसके बाद हम लोग ना यहाँ पे एक nursury में गए थे। उसी दिन ही आ, मैं कुछ प्लांट्स लाई थी मम्मी के घर के लिए क्योंकि यहाँ पे ना मम्मी के घर में कुछ गमला था आ, पर इनका घर ना कंप्लीट नहीं हुआ है बोल के ये लोग गार्डन टाइप का कुछ बनाए नहीं है और जितना गमला था मैं सोची कि वहाँ पे कुछ प्लांट्स मैं दे देती हूँ तो कुछ प्लांट्स लाई। तो आप लोग भी देख लीजिए कौन कौन सा प्लांट्स है ये nursury में टिटलागढ़ रोड में है ये वाला nursury. उसके बाद मॉर्निंग ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग हो गया है। और हम लोग ना जितना गमला था उसमें से मिट्टी निकाल लिए, पापा, मेरे हस्बैंड और देखिए हमारा यहाँ पे देखिए युग भी बैठा है और सबको ही हम प्लांट्स ऐसे ही मैं कर रही थी। कुछ जो रोज़ हिबिस्कस जो जो लाई हूँ वो सब आप दीदी के चैनल में भी देख सकते हैं कल के ब्लॉग में ये कौन कौन सा प्लांट्स है। तो देखिए ये सब मैं ऐसे ही लगा दे रही हूँ, ये रोज़ प्लांट है है ना। यहाँ पे गार्डन नहीं है पर जितना भी गमला था मैं सोची कि लगा देती हूँ धीरे धीरे करके। सुंदरगढ़ में जैसे गार्डन हुआ है यहाँ पे भी वैसा एक छोटा सा क्रिएट करेंगे क्योंकि ये वाला घर कंप्लीट नहीं हुआ है अभी तक। ये लोग जो बैठे हैं उसके पीछे वाला एक पुराना घर है, इसको तोड़े नहीं है अभी तक क्योंकि उसके अंदर सामान है। हाउस टूर, छोटा सा हाउस टूर दीदी के ब्लॉग में है, आप लोग कल देख सकते हो उसे। मेरे ब्लॉग के बाद वो वाला ब्लॉग आएगा, तो वो वाला घर तोड़ेंगे, वहाँ पे गार्डन होगा, पीछे तरफ गैराज होगा, वो सब बनाएंगे धीरे धीरे करके, नहीं किए अभी तो गाड़ी ऐसे साइड में रखते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं सारा जितना भी गमला था जो भी था टब में जितना हो सके जितना लाई थी प्लांट्स, मैं टोटल 800 का प्लांट्स लाई थी वहाँ से। फर्स्ट, क्योंकि ज़्यादा गमला नहीं था, मिट्टी भी नहीं था, हमें मिट्टी बनाना पड़ा। जितना मिट्टी था उसमें चारकोल और बालू मिक्स करके सारे गमले में मुझे डालना पड़ा। और ये एक प्लांट लाई थी मैं स्पेशली नींबू का प्लांट, और ये मेरे हस्बैंड लेके जा रहे हैं अब घर के पीछे तरफ छोटा सा जगह है जहाँ पे कुछ प्लांट्स हैं पहले से। और साइड में कॉर्नर में देखिए छोटू वहाँ पे एक गड्ढा खोद रहा है, वहाँ पे हम ये वाला प्लांट डालेंगे। Good morning friends, welcome to our channel Mr and Mrs Purohit.
Good morning.
देखिए हम क्या कर रहे हैं, मॉर्निंग हो गया है। कल हम nursury गए थे, कुछ प्लांट्स लाए हैं, तो मम्मी के घर में ये वाला सब डालेंगे। मतलब ये वाला देखिए कौन सा है, ये है नींबू का, ठीक है। यहाँ पे पीछे आए हैं ये मम्मी के घर के पीछे, देखिए यहाँ पहले से है ये वाला आंवला का, ये वाला एक मिर्ची का पेड़ है, ये देखिए ऐसा वाला मिर्ची जो गोल गोल होता है। और ये वाला सागवान टीकवुड का एक पेड़ है, और ये वाला बेल, बेल पत्ता, बेल जो होता है, उसका पेड़ है। हम यहाँ पे ये वाला सब तो यहाँ पे मैं बोली, यहाँ पे एक कुआँ है, बोरवेल भी है उधर, मैं दिखाऊँगी। यहाँ पे एक कुआँ है तो इसी साइड में यहाँ पे एक नींबू का डाल देते हैं। नींबू होने से अच्छा होता है ना। देखिए तो कितना अच्छा पेड़ है, कल लाए हैं ये। और बाहर मैं कुछ प्लांट्स डाली हूँ, फ्लावर्स वाला, वो दिखाऊँगी आपको।
नींबू होने से मैं यहाँ से तोड़ के आपको नींबू होने से तोड़ के मैं दूँगा आपको।
नींबू होने से। आप लोग पीना नींबू पानी।
नींबू पानी।
और ये देखो क्या कर रहा है, बहुत हेल्प कर रहा है यहाँ पे गड्ढा खोलने में।
ये देखिए अभी प्लांट्स ये डालेंगे अंदर मिट्टी में, अभी रेडी कर रहे हैं। अभी क्या हुआ देखिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, पकड़ते पकड़ते हाथ में चुभ गए।
नींबू के पेड़ में कांटा होता है, वो इनके हाथ में चुभ गया। देखिए अभी डाल दिए, अभी मिट्टी डाल देंगे। आप सब भी ऐसे प्लांट्स लगाइए, बहुत अच्छा है। मैं तो लाऊंगी इस बार एक नींबू का प्लांट हमारे छत के ऊपर लगाऊंगी। ये देखिए अभी यहाँ पे मिट्टी डाल देंगे, चारों ओर गुलाई कर देंगे और ये जाके पानी लाएंगे थोड़ा सा देने के लिए। देखिए यहाँ पे एक पपीता का भी पेड़ है, बहुत बड़ा बड़ा पपीता होता है, सब तोड़ दिए थे और ये पानी ला रहे हैं देने के लिए वहाँ पे। देखिए हल्के हल्के हाथों से पहले दे देंगे चारों तरफ, उसके बाद साइड करके पानी डाल देंगे। ऐसे करके देने से ना नया नया पेड़ है, मिट्टी इधर उधर नहीं होगा। देखिए पानी ऐसे साइड करके हाथ डाल के पानी दे देंगे, जैसे कि पानी अच्छे से हो जाएगा। और ये साइड में गड्ढा खोद रहा है क्यों, मैं बताती हूँ आपको। मम्मी का एक गमले में ये वाला पेड़ था, पापा बोल रहे थे कि ये शुगर पेशेंट लोगों का एक मेडिसिन है, इसीलिए वहाँ पे मैं उसको बोली कि डाल दो। और ये मनी प्लांट एक बाल्टी में लगाई हूँ क्योंकि यहाँ पे प्लांटर्स नहीं था, जितना भी था मैं उतने में सब पहले ही डाल चुकी थी। तो तब जब बड़ा होगा तो चेंज कर देंगे। और ये पिटूनिया है, मैं पिटूनिया का दो प्लांट लाई हूँ। ये मन मतलब सीजनल प्लांट है और मेरा बहुत ही फेवरेट है ये। मैं घर में इसका सारा कलर लगाती हूँ सुंदरगढ़ में, जब लगाऊंगी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और ये मम्मी अभी मतलब मम्मी के घर में अभी ये दो ही प्लांट मैं लाई हूँ। और ये तुलसी का पौधा है। और देखिए ये पानी दे रहे हैं। एक्चुअली मैं इनको बोली कि जो जो प्लांट्स लगाए हैं ना मॉर्निंग में अभी, सब में आप थोड़ा पानी दे दीजिए।
तो ये पानी ला के सब दे रहे थे सब प्लांट्स में। ये वाला देखिए, ये वाला गेंदू का फूल है, जो गेंदे का फूल होता है ना, बड़ा बड़ा भी आ गया है ना सीज़न। तो ये चाठो लाई हूँ दो दो कलर, ज़्यादा मैं प्लांट्स नहीं लाई।
देखिए जितना भी प्लांट्स है उसको अच्छे से अगर ये वाला सब हो गया ना तो उसके बाद नेक्स्ट आने से और भी प्लांट्स लाएंगे। देखिए क्योंकि मिट्टी भी नहीं है ना यहाँ पे, जितना मिट्टी था उसको मैं अच्छे से मतलब प्लांट्स प्लांटर में डाल के प्लांट्स लगा ली। ये वाला टैप से पानी निकाल रहे हैं ये।
अगर ऐसा चीज गिरा होगा और लग गया आपका पैर में तो क्या होगा आप सोचिए। और एक तो देखिए, ये मेरा धर्मपत्नी गिराई है ऊपर से।
ऊपर से नहीं,
<laughs>
ये जो डब्बा देख रहे हैं छोट छोटू इसको ना मतलब बीच में से काट दे रहा है क्योंकि बहुत ही बड़ा डब्बा था। मैं घर में भी ऐसे डब्बे को काट के प्लांटर बनाती हूँ, तो मैं यहाँ पे भी ये डब्बा देखी, पापा से पूछी तो बोले कि हाँ काट दो, तो उसको काट के मैं प्लांटर बना दी। एक साइड में एलोवेरा वाला प्लांट डाल दी हूँ, क्योंकि मैं कोई भी चीज़ फेंकती नहीं हूँ, ऐसा डब्बा जो भी है सब में प्लांट्स डाल देती हूँ। अच्छा लगता है कोई चीज़ फेंकने में, इधर उधर होने से अच्छा है कि उसमें प्लांट्स डाल दो, लगा लेती हूँ मतलब। ये वाला हिबिस्कस है, ये मैरीगोल्ड है और रेड और वाइट कलर का रोज़ दो ठो लाई थी। देखिए ये वाला रेड रोज़ है और लास्ट में ये वाइट वाला रोज़ है। पापा भी बैठे थे आज सुबह से हमारे साथ और युग भी बहुत ही मस्ती कर रहा था यहीं पे। मैं उसको बोली कि तू एक प्लांट लगा, तो वो बोल रहा है कि मेरा हाथ गंदा हो जाएगा मिट्टी से, वो छुआ ही नहीं और भाग आया वहाँ से। ओके फ्रेंड्स, तो आज का ब्लॉग बहुत लंबा हो गया है, तो इसका जो सेकंड पार्ट है इसके बाद हमने क्या क्या किया दिन भर, एक स्पेशल जगह भी गए थे उसके बारे में भी दिखाऊंगी, वो सब नेक्स्ट ब्लॉग में आएगा। तो आज का ब्लॉग अगर आप लोगों को अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you all of you, bye.